डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। हमारे पास है Class 4 का science का ये बुक है, ch 3.2। इसमें दिया हुआ है waste management. वेस्ट कूड़ा करकट जो है हम उसको कहाँ पे ठिकाने लगाएँ, कहाँ उसको व्यवस्थित करें। ठीक है, इसमें हमको पढ़ना है गार्बेज। गार्बेज का मतलब होता है कूड़ा। Urban and rural waste. Urban मतलब हो गया शहरी और रूरल मतलब हो गया देहाती, देहात एरिया, गांव एरिया। तो दोनों जगह के क्या क्या वेस्ट होते हैं और कैसे उसको डिकम्पोज किया जाता है। काइंड ऑफ वेस्ट, इस प्रकार के वेस्ट होते हैं, मतलब जो बेकार वस्तुएं होती है उसे ही वेस्ट कहते हैं। उसमें भी अलग-अलग तरह के होते हैं, इसके बारे में पढ़ना। और कंपोस्टिंग, इसका निपटारा कहाँ करना है। कंपोस्टिंग निपटारा, या तो अगर उसको फिर से यूज हो सकता है तो उसको फिर से यूज करना है, या फिर उसको, अ, कहीं पे ठिकाने लगा देना है। गार्बेज, सबसे पहले गार्बेज या वेस्ट मतलब जो बेकार वस्तुएं, anything that is no use to us and is thrown away is called waste. कोई भी वस्तु जो हमारे लिए उपयोगी नहीं है, जो हमारे यूज़ में नहीं है और जिसे हम फेंक देते हैं, फेंकने लायक है, उसे हम वेस्ट कहते हैं, उसे हम गंदगी या बेकार वस्तु कहते हैं। A lot of waste is produce in houses, factories, offices E T C. बहुत सारी बेकार वस्तुएं जो है वो हमारे घरों से उत्पन्न होती है, फैक्ट्रियों से उत्पन्न होती है और कार्यालयों, दफ्तरों से उत्पन्न होती है। Urban and rural waste. Urban मतलब शहरी हो गया और रूरल मतलब गांव देहात हो गया। People living in the cities are the urban population. जो लोग शहरों में, नगरों में रहते हैं उन्हें हम अर्बन पॉपुलेशन कहते हैं, शहरी जनसंख्या कहते हैं। They produce a lot of more waste than the rural people who live in village. वे लोग काफ़ी बेकार वस्तुओं का प्रोड्यूस करते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा उत्पन्न करते हैं बेकार वस्तुएं। गांव के लोगों से अत्यधिक वे उत्पन्न करते हैं, क्योंकि गांव के लोग जो है ज़्यादा उन वैसे चीज़ों को उपयोग नहीं करते हैं जिससे कि बेकार वस्तुओं का प्रोडक्शन हो। Urban people use more packaged items like biscuit, butter E T C. जो शहरी लोग होते हैं वे पैकेट वाला वस्तु ज़्यादा यूज करते हैं, पैक्ड आइटम्स ज़्यादा यूज करते हैं। बिस्किट पैकेट में होता है, बटर पैकेट में होता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पैकेट में डायरेक्ट होता है और वो पैकेट जो होता है प्लास्टिक का बना हुआ होता है, जिसकी वजह से, अ, वेस्ट मटेरियल उत्पन्न होता है। So the amount of waste is also more. तो इस तरह से वे बहुत ज़्यादा वेस्ट वस्तुओं का प्रोडक्शन करते हैं।
Rural people lead a simple life, जबकि गांव के लोग जो हैं वो सादा जीवन जीते हैं। The domestic waste are produces produced by them, तो उन लोगों के यहाँ से जो घर से जो वेस्ट प्रोडक्ट निकलते हैं वही बनते हैं वेस्ट, और ज़्यादा पैकेट वाला सामान वो यूज़ नहीं करते। Domestic waste can be converted into manure easily, तो घरेलू जितने भी वेस्ट होते हैं वो आसानी से खाद में परिवर्तित हो जाते हैं, मतलब है कि वो मिट्टी के साथ मिक्स हो जाते हैं। How waste should be disposed, तो हम जितने भी वेस्ट निकलते हैं उसको हम किस तरह से निपटारा करते हैं, डिस्पोज करते हैं। It is very important to dispose of waste properly. जितने भी वेस्ट वस्तुएं हैं उन उसको सही जगह पे निपटारा करना, उसको डिस्पोज कर देना, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और सही तरीके से। As it improper disposal can be very harmful for our health. उसको गलत तरीके से हम अगर डिस्पोज करते हैं, उसको नष्ट करते हैं, तो फिर वो हमारे ऊपर ही हानिकारक होता है, हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। Garbage dumps are the breeding ground for insects and micro organisms that spread germs and diseases. अगर हम उसको खुली जगह पे डंप कर दें, खुली जगह पे अगर हम डंप कर दें, छोड़ दें उसको, तो क्या होगा, जो बहुत सारे कीड़े मकोड़े, छोटे छोटे जीव जंतु, जीव इतने माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स मतलब जो दिखाई ना दे, तो सूक्ष्म जीव उत्पन्न हो जाएंगे और उससे क्या होगा कि काफ़ी प्रदूषण होगा और वो बीमारियां फैलाना शुरू कर देगी। काइंड्स ऑफ वेस्ट, वेस्ट के प्रकार। Non biodegradable waste, non biodegradable ये इस तरह के वेस्ट हैं जो मिट्टी के साथ मिक्स नहीं होते, मेन्योर इजीली नहीं बनते। ये किस तरह के हैं? दिस इंक्लूड्स वेस्ट, इसमें किस तरह के वेस्ट आते हैं, जैसे कि ग्लास, शीशा हो गया, एल्युमिनियम फॉइल हो गया, metal and polythene that do not rot and cannot be broken down by micro organisms. Aluminium foil, aluminium का टुकड़ा हो गया, मेटल धातु, कोई भी धातु हो गया, पॉलीथीन जो प्लास्टिक जिसको हम बोलते हैं, ये सब आसानी से मिट्टी में सड़ते नहीं हैं और ना ही इसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स जो बैक्टीरिया वगैरह जो है वो इसको आसानी से ब्रेक डाउन, मतलब इस पर इसको सड़ा नहीं पाते हैं, इसको खाते भी नहीं हैं, ठीक है, तो ये जो है नष्ट नहीं होता। They remain in the soil as such and add to the soil pollution, और ये लंबे समय तक मिट्टी में बने हुए रहते हैं, जिससे मिट्टी को ये पोल्यूटेड करते हैं, गंदगी मतलब मिट्टी को जो है ये डैमेज करते हैं। बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, बायोडिग्रेडेबल मतलब है कि ये आसानी से मिक्स हो जाते हैं, मिट्टी में सड़ जाते हैं। This includes waste like vegetable peels, paper, left over food and animal excreta which can be broken down by microorganisms and can mix with the soil.
तो इसमें क्या क्या चीज़ें आते हैं? वेजिटेबल, सब्जियों के जो छिलके होते हैं वो होते हैं, पेपर कागज़ होते हैं, और जो हमारे घरों में भोजन बच जाए तो वो होता है, और जानवरों के द्वारा उत्पन्न गोबर वगैरह जो होता है वो होता है, मलमूत्र इसको कह सकते हैं। तो ये जो है ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा ब्रेकडाउन कर दिया जाता है। ये उसमें फफूंदी वगैरह ये सब, अ, फंगस लग जाते हैं और उसको सड़ा देते हैं, मिट्टी में मिक्स कर देते हैं। ये आसानी से मिट्टी में मिक्स हो जाता है। आगे देखते हैं, biodegradable and non biodegradable waste should be separated before being disposed of. Dispose, उसको नष्ट करने से पहले हमें छ-, उसको छांट लेना होगा। बायोडिग्रेडेबल कौन सा है और नॉन बायोडिग्रेडेबल कौन सा वेस्ट है उसको अलग कर लेना होगा, क्योंकि बायोडिग्रेडेबल जो होता है वो मिट्टी में आसानी से मिक्स कर जाएगा, वो मेन्योर बन जाएगा, खाद के रूप में बन जाएगा। लेकिन ये जो बायोडिग्रेडेबल नॉन बायोडिग्रेडेबल जो है वो नहीं बनेगा, तो उसको हम रिसाइकल करेंगे या रीयूज करेंगे, इस तरह से, इसीलिए उसको सेपरेट किया जाता है। In town and cities green coloured bins are used for collecting biodegradable waste and blue coloured bins are used for collecting non biodegradable waste. उसके लिए दो डब्बे लगाए जाते हैं, एक बायोडिग्रेडेबल के लिए वो ग्रीन कलर का होता है और एक होता है ब्लू कलर का नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट के लिए। तो जो नष्ट नहीं होने वाले हैं उसको हम ब्लू कलर में डाल दें ताकि उसे आसान हो जाए उसको सेपरेट करने में। आगे दिया हुआ है biogas. In village and even in many cities animal excreta, गोबर जो होता है, मलमूत्र जो होता है उसका, और प्लांट वेस्ट जो होता है, पत्तियां जो सड़ जाती है, वैसे चीज़ों को और गाँव में जो है और या फिर शहरों में भी होता है, शहरों में जहाँ बड़ा बड़ा खटाल होता है, मवेशियों को रखा जाता है अधिक संख्या में, तो वहाँ पे काफ़ी सारा गोबर उत्पन्न होता है और उसके लिए एक इस तरह का जो पिक्चर दिखाया गया है इस तरह का बनाया जाता है, कुआं बनाया जाता है, उसमें उस वेस्ट को डाल दिया जाता है। Use to produce a gas called biogas, और इसमें इसको ढक्कन लगा दिया जाता है, इसमें पाइप लगा दिया जाता है, उसमें जितने भी सड़े हुए मलमूत्र होते हैं तो उससे एक गैस बनता है जिसको बायोगैस कहते हैं। It is used as domestic fuel, और इसको घरेलू ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है। It is eco friendly as it does not produce smoke and ash. तो इस प्रकार के जो गैस बनता है ना उसमें कोई धुआं होता है और ना ही कोई ऐश, मतलब उसमें कोई राख बनता है, तो इको फ्रेंडली होता है, किसी भी तरह से वातावरण को नुकसान नहीं पहुंचाता। कंपोस्टिंग, कंपोस्टिंग नष्ट करना। It is natural method of making manure called compost from biodegradable waste. तो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को, अ, नेचुरली प्राकृतिक तरीके से हम उसको खाद बना सकते हैं और वो उसी को हम कंपोस्टिंग कहते हैं।
What is waste management? Waste management मतलब वेस्ट को जो डस्टिंग गंदा जो है उसको हम कहाँ पे ठिकाने लगाएं। The best way to manage waste is the follow the three R S. तो तीन तरीके हैं उसके लिए। सबसे अच्छा तीन तरीका है वेस्ट को मैनेज करने के लिए, रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल। तो तीनों को बारी बारी से यहाँ पे बतलाया गया है। रिड्यूस का मतलब क्या होता है? रिड्यूस और no use of non biodegradable materials like plastic bags etc. Reduce मतलब कम करना, कम, कम से कम, या फिर उसका यूज ही नहीं करना। नॉन बायोडिग्रेडेबल चीज़ों को हमको यूज नहीं करना चाहिए, कम से कम यूज करना। Materials like plastic bag, plastic bag को कम से कम यूज करें या फिर ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। यूज़ ऑफ क्लोथ बैग, या तो कपड़े के बैग यूज़ कर सकते हैं। Avoid using packed food, packed food का उपयोग कम करें। Use products that can be reused, ऐसे प्रोडक्ट का, ऐसे सामान का उपयोग करें जिसको फिर से यूज किया जा सकता है। कपड़े का जो थैला अगर रहता है तो क्या होता है कि हम उसको, उसमें सामान लाते हैं और फिर से उस थैले को हम उपयोग कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का आदत क्या होता है कि वो थैला लेके दुकान जाते ही नहीं है और वहाँ से बड़ा प्लास्टिक लेकर के आते हैं। प्लास्टिक के अंदर में जितने भी सामान होते हैं वो भी प्लास्टिक में पैक होता है। रीयूज, रीयूज का मतलब होता है फिर से उपयोग करना। Reuse old things to make new things. कई ऐसे चीज़ों, चीज़ होते हैं जिसको जो पुराने हो जाते हैं उसको हम फिर से रिपेयर करके या उसको साफ़ करके न्यू जैसे करके फिर हम उसको उपयोग कर सकते हैं। Use washable cup and plates, ऐसे कप प्लेट का उपयोग कर सकते हैं हम जो जिसको धोया जा सके, शीशा का हो या चीनी मिट्टी का हो, उस तरह का, तो हम उसको धो सकते हैं और फिर से उसको यूज कर सकते हैं। Use materials made from natural resources properly, ऐसी चीज़ों का हम अधिकतर उपयोग करें जो नेचुरल रिसोर्स, नेचुरल रिसोर्स के द्वारा हमें प्राप्त हो, जैसे कि लकड़ियों का कोई सामान हो सकता है, वैसे सामान को हम यूज़ कर सकते हैं। मिट्टी से बना कोई सामान हो सकता है, उसको यूज़ कर सकते हैं। रिसाइकल, रिसाइकल का मतलब होता है नवनिर्मित, फिर से निर्माण किया, पुनर्निर्मित, ठीक है। Means using waste materials to make new things, वैसे चीज़ों को जो फिर से न्यू बनाया जा सके। जैसे पेपर होता है, पेपर जो ख़त्म हो जाता है तो उसको क्या करते हैं हम, उसको पेपर वाले के पास बेच देते हैं और फिर से वो पेपर वाले ये कारखाने में ले जा करके उसको फिर से नया पेपर बनाता है। ग्लास हो गया, ग्लास गला के फिर से नया ग्लास बनता है, ग्लास का बोतल हो गया। अब paper, aluminium foil, other metals can be recycle. और मेटल जितने होते हैं ज़्यादातर मेटल रिसाइकल हो जाते हैं, लेकिन एक ये लोहा जो होता है वो हमेशा ही वो नष्ट होता रहता है क्योंकि उसमें जंग लगता रहता है और जंग लगने के बाद जो उसका पार्ट जंग बन गया है तो वो जो है न्यू लोहा बनने वाला नहीं है।
By adopting recycling we are reducing in amount of raw material that will be required to make new things. तो रिसाइकलिंग को अपना करके क्या कर सकते हैं, चीज़ों को हम कम से कम कम बार उपयोग में ला सकते हैं। मतलब उपयोग तो हमें उतना ही करना है, लेकिन हमें ज़्यादा वस्तुओं का यूज़ नहीं करना है, फिर से उसको उपयोग करना है जो हम यूज कर चुके हैं। रॉ मटेरियल बना के फिर से उसको जो है न्यू चीज़ हम बना लेते हैं और फिर से उसी को उपयोग करते हैं। जैसे पेपर अगर होता है तो जिस पेपर पे हम लिखते हैं वो पेपर ख़त्म हो जाने के बाद फिर से उसको बेच देते हैं और वही पेपर जो है फिर से रिसाइकल होकर आ जाता है, तो फिर से हम उसी को यूज़ करते हैं। Who helps in the disposal of waste, वस्तुओं को निपटारा करने के लिए कौन हमें मदद करता है, वेस्ट को निपटारा करने के लिए। Sweepers and garbage collectors collect waste from our houses and dump in the garbage dumps made by the municipal corporation of the city. Sweeper जो होते हैं, जो सफाई कर्मचारी होते हैं, वे सारे लोग और गार्बेज कलेक्टर जो वेस्ट को कलेक्ट करते हैं, तो वो सारे लोग मिलके सफाई करते हैं और जितने भी वेस्ट कलेक्ट होते हैं उसको क्या करते हैं, कोई ऐसी जगह पे डंप कर देते हैं। उसको डंप करने के लिए जो है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का एक संस्था होती है सिटी में, सभी सिटी में या, या गाँव में इस तरह की संस्था होती है, और वो जो है किसी ऐसी जगह पे डंप करती है जहाँ लोगों से काफ़ी दूर हो, जहाँ गंदगी उसकी बदबू उसकी ना आ सके, और वहाँ पे ज़्यादातर चीज़ों को सेपरेट कर लिया जाता है, अलग कर लिया जाता है। नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो होता है उसको ज़्यादा से ज़्यादा अलग कर लिया जाता है रिसाइकलिंग के लिए। Municipal trucks collect the garbage and dump it far away from the city in landfill. तो वो फार अवे काफ़ी दूर ले जाता है शहर से और वहाँ पे डंप करता है, और कोई ऐसी जगह पे डंप करता है जो गड्ढा अगर हो तो वो वहाँ पे भर जा सके ऐसी जगह पे। The proper disposal of waste is only possible if each individual behaves in a responsible way and shows concern for the environment. तो सही तरीके से हम इसको डिस्पोज कर सकते हैं यदि एक एक व्यक्ति, यदि एक एक व्यक्ति जो है वो इस पे साथ दे, इसके लिए वे मदद करे। जैसे कि जितने भी डिब्बे लगाए जाते हैं वेस्ट वाले, तो ग्रीन को, ग्रीन वाला जो, अ, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है उसको ग्रीन में डालें और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को ब्लू में डालें। कोई भी किसी में डाल दिया, इस तरह से जो है आप मदद नहीं कर रहे हैं, उसको सेपरेट करने में हेल्प नहीं कर रहे हैं। इस तरह से करने से क्या होता है कि हम अपने पर्यावरण को भी बचा सकते हैं। Clean surrounding make a safe and healthy environment. अपने आसपास हम साफ सफाई रखें तो क्या होगा, हमारा एनवायरनमेंट हेल्दी रहेगा और हम भी सुरक्षित रहेंगे। Recently the prime minister of India Narendra Modi has launched Swachh Bharat Abhiyan. कि हाल फिलहाल में, अ, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वच्छ भारत अभियान को लॉन्च किए थे। To make India clean by 2019 on the eve One fiftieth birth anniversary of Mahatma Gandhi. Gandhi ji के 150वें जन्मदिन पे 2019 के साल में ये भारत ने ये अभियान स्टार्ट किया था कि अपने देश को हम आने वाले समय में बिल्कुल ही क्लीन कर लेंगे, और उस समय से हम लगातार इस अभियान को चला रहे हैं। He called all the citizen of India to make this program successful. उन्होंने देश, उन्होंने भारत के सभी देशवासियों से यह आह्वान किया कि अपने देश को स्वच्छ बनाएं और हमारे इस स्वच्छ भारत अभियान को सफल बनाएं, अपने देश को सुरक्षित रखें। तो यहाँ पे ये चैप्टर संभवतः समाप्त हो गया है। देखिए यहाँ पे समाप्त हो गया है। तो कीवर्ड्स दिया हुआ है, waste, unwanted, undesirable material, biodegradable waste which compose naturally, जो, अ, नेचुरली प्राकृतिक तरीके से डिकम्पोज हो जाए उसको बायोडिग्रेडेबल कहते हैं। गार्बेज हो गया, कूड़ा करकट वही चीज़ हो गया। और कंपोस्टिंग, मेकिंग मैन्योर नेचुरली जो प्राकृतिक तरीके से खाद बन जाए। बायोगैस एक ऐसा गैस जो जानवरों के वेस्ट से उत्पन्न होता है। एक्सरसाइज में देखिए यहाँ पे भरने के लिए दिया गया है, use dash napkin instead of dash. तो चलिए भरने वाला जो है मैं आपको दिखा देता हूँ, भरा हुआ जहाँ पे है। और यहाँ पे ये ट्रू फॉल्स दिया हुआ है, ये टिक द करेक्ट, यहाँ पे दो मोटे-मोटे, अ, शब्द दिया हुआ है, इसमें से एक सही है, ठीक है। तो अभी मैं बतला देता हूँ आपको आगे। यहाँ पे ये है, चलिए इसको मैं यहीं पे ही बतला देता हूँ। देखिए टिक द करेक्ट आंसर क्या है, burning of waste in incinerators cause land air pollution. तो वेस्ट को जलाने से क्या होता है, लैंड पोल्यूशन होता है कि एयर पोल्यूशन होता है? तो जलाने से एयर पोल्यूशन होगा, तो यहाँ पे ये एयर हो जाएगा, ठीक है, इसको हटा देंगे, ये हो जाएगा। वेजिटेबल पील, प्लास्टिक और प्लास्टिक लिखा हुआ है, वेजिटेबल पील लेते हैं या फिर प्लास्टिक लेते हैं, is non degradable waste, biodegradable लिखा जाता है या डिग्रेडेबल लिखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। नॉन तो लिखा हुआ है, नॉन डिग्रेडेबल मतलब जो, अ, कंपोज्ड नहीं होता, तो कौन नहीं होता, प्लास्टिक नहीं होता, इसमें प्लास्टिक हो जाएगा, वेजिटेबल पील दोनों हट जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा। उसके बाद आगे यहाँ पे दिया हुआ है सी नंबर में अर्बन और rural people produce more waste. Urban, urban people ही होते हैं, शहरी लोग जो होते हैं वो, अ, ज़्यादा वेस्ट प्रोड्यूस करते हैं। Composting landfill help in producing manure, composting या लैंडफिल ये दो में से कौन जो है मेन्योर प्रोड्यूस करता है, तो कंपोस्टिंग जो होता है वो, अ, मेन्योर प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है। Municipal trucks, sweepers carry garbage to landfill, landfill तक कूड़ा को म्यूनसिपल ट्रक ले जाता है या स्वीपर ले जाता है। तो स्वीपर लोग जो होते हैं उन लोग सफाई करते हैं और चुनते हैं। म्यूनसिपल ट्रक जो होता है वो गार्बेज को ले जाता है लैंडफिल तक, तो म्यूनसिपल ट्रक हो जाएगा। और यहाँ पे ये सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, इस पेज में और कुछ है नहीं, ये इस पेज में इतना क्वेश्चन दिया गया है, इसमें सेवन क्वेश्चन दिया गया है, तो इसका आंसर मैं आप लोगों को दे देता हूँ। यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स हम देख लेते हैं।
ए नंबर में दिया हुआ है use dash napkins instead of dash napkin, तो यहाँ पे हो जाएगा use cloth napkins instead of paper napkin. Paper napkin की जगह हम कपड़े का नैपकिन यूज़ कर सकते हैं। Biogas is made from the excreta, excreta of animals. Green, green coloured bin are used for the disposal of biodegradable wastes and blue coloured bins are used for the disposal of non biodegradable wastes. Green biodegradable के लिए और ब्लू नॉन बायोडिग्रेडेबल के लिए यूज होता है। The three R's stands for reduce, reuse and recycle, सही है। उसके बाद dash old things to make new things, recycle यहाँ दिया हुआ है, तो यहाँ पे रिड्यूस में दिया हुआ है, ये थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक है। रिड्यूस में बुक में हम लोग पढ़ें कि रिड्यूस ये है, reuse, reuse, reuse old things to make new things, तो यहाँ पे रीयूज हो जाएगा, रीयूज, क्योंकि थिंग्स यहाँ लिखा हुआ है, वेस्ट अगर होता, वेस्ट जो वेस्ट होता है उससे हम रिसाइकल करते हैं, और थिंग्स जब है old things make new things, तो यहाँ पे रीयूज हो जाएगा। और आगे यहाँ पे ट्रू फॉल्स दिया हुआ है, waste disposal is a responsibility of the municipal corporation only, तो ये सही नहीं है, गलत होगा, फॉल्स दिया हुआ है। Waste should be dumped outside the house, waste को घर के बाहर जमा कर देना चाहिए, डंप कर देना चाहिए, तो बिल्कुल ये गलत है, उससे बहुत दूर कहीं, अ, ऐसे जगह पे डंप करना चाहिए जहाँ पे आसपास में घर ना हो। Biogas is an eco friendly fuel, तो ये बिल्कुल सही है। Three R, three R stand for retain, regain and regulate, तो ये बिल्कुल गलत है, false. As children we too can do our bit in disposing waste in the correct way, ठीक बच्चों की तरह जैसे हम लोग उन लोगों को बतलाते हैं कि घर में गंदगी नहीं करना है, उसी तरह हमें भी जितने भी वेस्ट है उसे बिल्कुल प्रॉपर जगह पे हमें डिस्पोजिंग के लिए जमा कर देना चाहिए, तो ये ट्रू होगा। यहाँ पे सी और ई नंबर का ट्रू है, बाकी सब फॉल्स है। इस चैप्टर का मेन क्वेश्चन आंसर यहाँ पे है, what is composting? It is natural method of making manure called compost from biodegradable waste and this process is called composting. What is biogas? Why is it called an eco-friendly fuel? Animals and plants wastes are used to produce a gas called biogas. It does not produce smoke and ash, so it is called eco-friendly fuel. Why do urban people produce more waste than rural people?
Urban people use more packed items like biscuit, butter, etc. Rural people lead a simple life, they do not use packed food. Explain with example the best way to manage waste. The best way to manage waste is to follow the 3 R's: reduce, reuse and recycle. तीनों को एक्सप्लेन किया गया है एक एक लाइन में। रिड्यूस, रिड्यूस और no use of non biodegradable materials like plastic bags etc. Reuse, reuse old things to make new things. Recycle, recycle means using waste materials to make new things. Distinguish between biodegradable and non biodegradable waste. Biodegradable का पॉइंट्स इधर दिया गया है, नॉन बायोडिग्रेडेबल का पॉइंट्स इधर दिया गया है। It includes waste like vegetable peels, papers, leftover food, animal excreta, excreta etc. It includes waste like glass, aluminum foils, plastic, metals, etc. It can be broken down by microorganisms. It cannot be broken down by microorganisms. It mixes with the soil. It does not mixes with the soil. It is eco-friendly. It produces pollution. Explain how is waste disposed, disposed of from your house to landfills outside your city. Sweepers and garbage collectors collect wastes from our houses and dump in the garbage dumps made by the municipal corporation of the city. Municipal trucks collect the garbage and dump it far away from the city in landfills. Landfills. What is waste? Anything that is of no use to us and is thrown away is called waste. यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त हो गया पूरी तरह से। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं।